Welcome to PRATAP CLASSES. दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज है 23 दिसंबर 2023 और 23 दिसंबर 2023 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो Current affairs के क्वेश्चन बनते हैं, आज उनका हम डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। आज अपने पढ़ेंगे सौर पार्क योजना क्षमताओं में कौन से दो राज्य अग्रणी हैं, I R E D A के अध्यक्ष को CMD of the year सम्मान और अमेरिका के रक्षा मंत्री ने ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन लॉन्च किया, इनकी आज हम चर्चा करेंगे। तो पूरे लेटेस्ट न्यूज के साथ रोज सुबह आपको ये सात बजे करंट की क्लास आपको लाइव मिलेगी और लाइव ही मिलती रहेगी। तो सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक शेयर करेंगे। सभी साथियों को गुड मॉर्निंग। सबसे पहले हम कल के क्वेश्चनों को रिवाइज कर लेते हैं। हाल ही में साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 में Hindi में उपन्यास मुझे पहचानो को दिया गया, इसके लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं संजीव। चंद्रयान थ्री की सफलता के लिए किस संगठन को लीप एक्सीलरेशन लूनर पुरस्कार मिला? तो ये मिला है इसरो को। हाल ही में चर्चा में रही गेलेफू स्मार्ट सिटी परियोजना का संबंध किस देश से है? तो भूटान से। किसे BBC sports personality of the year 2023 award मिला? तो ये मिला है मेरी ईयरप्स को मिला है। किस लेफ्टिनेंट वाइस एडमिरल को मरणोपरांत वीर चक्र से सम्मानित किया गया? तो बेनोय राय चौधरी को। डॉक्टर पूनम खेत्रपाल सिंह को किस देश का national order of merit gold से सम्मानित किया गया? तो ये भूटान का। और किस राज्य की पुलिस ने अपना व्हाट्सएप चैनल लॉन्च किया? तो यूपी की पुलिस ने। और डब्ल्यू एच ओ ने किसे उपेक्षित उष्णकटिबंधीय बीमारी की सूची में शामिल किया? तो ये किया है नोमा बीमारी को। तो ये थे कल के क्वेश्चनों का रिवाइज हमने कर लिया है और ये क्वेश्चन आपको टेलीग्राम पर भी मिल चुके हैं। तो टेलीग्राम पर आपको शाम को ये जो आपको मैं यस्टरडे रिवीजन करवाता हूँ, इसके अलावा और भी जो करंट आता है, कोई ताज़ा न्यूज आती है, वो भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाती है। तो स्टार्ट करें। और इसके अलावा ऐप के अंदर आपको पता है हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है, एनसीईआरटी बुक की है, जनरल साइंस की है, पूरे साल की इंडिया और वर्ल्ड की Current affairs की टेस्ट सीरीज चल रही है। और आपको पता है अभी ये सूचना सहायक का भी एग्जाम है ना, 21 जनवरी को इसका एग्जाम होगा, ध्यान रखना, कहीं आगे कहीं आगे नहीं जाएगा और पीछे भी नहीं जाएगा, फिक्स है, 21 जनवरी को ही इसका एग्जाम होगा। और आपको पता है सीटेट का भी एग्जाम है और वो भी 21 जनवरी को ही एग्जाम होगा। तो 21 जनवरी को दो एग्जाम है, सूचना सहायक का और ptet exam, दोनों ही 21 जनवरी को इनके एग्जाम होंगे। तो सूचना सहायक की बढ़िया तरीके से आप तैयारी करें और आपसे आज शाम को 4 बजे आपको क्लास भी मिलेगी सूचना सहायक के लिए, आप तैयार रहें।
पहला क्वेश्चन देखो, हाल ही में सौर पार्क योजना क्षमताओं में कौन से दो राज्य अग्रणी हैं? हाल ही में सौर पार्क योजना क्षमताओं में कौन से दो राज्य अग्रणी हैं? तो सौर पार्क योजना क्षमताओं के अंदर दो राज्य अग्रणी हैं, राजस्थान और आंध्र प्रदेश। सबसे टॉप पर आपसे पूछे तो राजस्थान सबसे टॉप पर है, उसके बाद में दूसरा स्थान राजस्थान का है। तो सौर पार्क योजना क्षमताओं के अंदर है राजस्थान और आंध्र प्रदेश प्रदेश सबसे टॉप पर है। दो प्रमुख भारतीय राज्यों राजस्थान और आंध्र प्रदेश ने सौर पार्क और अल्ट्रा मेगा सौर ऊर्जा परियोजना का विकास योजना के तहत उच्च क्षमताओं को तैनात करने में महत्वपूर्ण प्रगति की है। आपको पता है राजस्थान के अंदर भी अलग अलग मरुस्थलीय क्षेत्र है, वहां पर अलग अलग सौर ऊर्जा चलाए जाते हैं, पवनें लगाई जाती है, पवन देखी होगी आपने। तो इसके अलावा सबसे ज्यादा सौर ऊर्जा, जो सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सबसे ज्यादा विकास हुआ है और राजस्थान में ही हुआ है। तीस नवंबर 2023 तक है सैंतीस हजार चार सौ नब्बे मेगावाट की संचय क्षमता वाले पचास सौर पार्क स्वीकृत किए गए हैं। और राजस्थान और आंध्र प्रदेश क्रमशः राजस्थान का है तीन हजार पैंसठ मेगावाट है और आंध्र प्रदेश का है तीन हजार पचास मेगावाट के साथ कमीशन क्षमताओं में अग्रणी है। देखो सबसे ज्यादा राजस्थान का ना तीन हजार पैंसठ है और इसका है तीन हजार पचास। तो राजस्थान सौर मतलब किसमें, सौर पार्क है योजना अग्रणी में सबसे टॉप पर है। Crompton Greaves consumer electronics limited को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2023 से किसने सम्मानित किया है? तो Crompton Greaves consumer electronic limited को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार किस किसने दिया है? तो ये दिया है हमारे देश की राष्ट्रपति द्रौपदी जी मुर्मू। ये देखो तस्वीर में आप देख सकते हो, ये देखो बीच में हमारे देश की राष्ट्रपति द्रौपदी जी मुर्मू और ये है हमारे इधर है इसमें क्रॉम्पटन ग्रीव्स कंज्यूमर लिमिटेड के अध्यक्ष है ये, इनको क्या राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार है दिया गया है। यह है भारत के उपभोक्ता विद्युत उद्योग में अग्रणी खिलाड़ी Crompton Greaves consumer electronic limited यानी कि सी जी सी एल को प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया और यह सम्मान भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी जी मुर्मू और विद्युत मंत्रालय द्वारा प्रदान किया गया है। और प्रबंध निदेशक और सीईओ इसके प्रोमित घोष और होम इलेक्ट्रॉनिक्स के बिजनेस हेड सचिन फर्तियाल ने पुरस्कार स्वीकार करने में सी जी सी एल का प्रतिनिधित्व किया है, यानी कि इनको ये पुरस्कार है दिया गया है। तो ये राष्ट्रपति द्रौपदी जी मुर्मू और विद्युत मंत्रालय द्वारा इनको ये सम्मान है दिया गया।
हाल ही में 46 मिलियन आयुष्मान कार्डों के साथ कौन सा राज्य सबसे आगे है? आपको सभी को पता है अभी आगे आगामी 2024 के अंदर लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, तो इसलिए आपको पता है मोदी जी के द्वारा वह मतलब लोगों को क्या है, जनता को, लोगों को इतनी योजनाओं को वो लाभ दे रहे हैं। जैसे अलग अलग गाँवों के अंदर, शहरों के अंदर वो शिविर लगा रहे हैं ना, शिविर लग रहे हैं अभी वर्तमान में। जैसे कहीं पर उनको जन आरोग्य के लिए फ्री में जो देसी दवाइयाँ होती है वो दी जा रही है, कहीं को कुछ दिया जा रहा है, कहीं अलग अलग क्या कुछ है सब इसमें दिया जा रहा है। तो आपको पता है छियालीस मिलियन जो आयुष्मान कार्ड है इसके अंदर, इसमें सबसे टॉप पर है उत्तर प्रदेश, यानी कि सबसे ज्यादा जो आयुष्मान कार्ड के जो लाभार्थी हैं वो उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा है। देखो, भारत सरकार 26 जनवरी तक, अब आगामी 26 जनवरी 2024 आएगी, तो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना A B P M J Y के लिए व्यापक कवरेज हासिल करने के मिशन पर है। तो एक बड़ा उपक्रम है जिसमें 270 मिलियन अतिरिक्त व्यक्तियों को अपनी प्रमुख स्वास्थ्य योजना में शामिल है करना है। अब आगामी ये लक्ष्य रखा है कि 270 मिलियन जो व्यक्ति है उनको अपनी इस संस्था में शामिल करना। उत्तर प्रदेश छियालीस मिलियन आयुष्मान कार्डों के साथ सबसे आगे है और इसी के बाद मध्य प्रदेश सैंतीस मिलियन, गुजरात 20 मिलियन, छत्तीसगढ़ 20 मिलियन और महाराष्ट्र 19 मिलियन। और आपको पता है प्रधानमंत्री जन आरोग्य की योजना 2018 में इस योजना की शुरुआत हुई थी रांची शहर से, मोदी जी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई। कब है? 2018 के अंदर। किस देश के रक्षा मंत्री ने लाल सागर में यमन के हूती विद्रोहियों का मुकाबला करने के लिए ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है अमेरिका के रक्षा मंत्री। कौन है अमेरिका के राष्ट्रपति रक्षा मंत्री? लॉयड ऑस्टिन, ये है रक्षा मंत्री। इन्होंने लाल सागर में यमन के हूती विद्रोहियों का मुकाबला करने के लिए ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन है लॉन्च किया। ये तस्वीर में आप देख सकते हो, ये है अमेरिका के रक्षा मंत्री। देखो, संयुक्त राज्य अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने लाल सागर में यमन के हूती विद्रोहियों का मुकाबला करने के लिए ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन लॉन्च किया है। ईरान के साथ गठबंधन करने वाला यमनी समूह है इजराइल और गाजा युद्ध के विरोध में वाणिज्यिक जहाजों का निशाना बना रहा है, जिससे दुनिया के सबसे व्यस्त शिपिंग मार्गों में से एक बाधित है हो रहा है। आपको पता है यहाँ पर यहाँ पर क्या है, जहाजों का आवागमन होता है वहां पर। अब ये क्या है, जो लाल सागर में क्या है, जो यमन के हूती विद्रोही है ना, ये वहां पर जो व्यापार करते हैं ना जहाज है, उनको वहां पर जाने नहीं दे रहे, मतलब एक मार्ग है वहां पर उनको बाधित कर रहे हैं, रुकावट कर रहे हैं। तब ये उन्होंने उनका मुकाबला करने के लिए क्या है, अमेरिका के जो रक्षा मंत्री उन्होंने ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन है लॉन्च किया है।
नेक्स्ट है, हाल ही में बेहतर लॉजिस्टिक्स व्यवस्था 2023 की रैंकिंग यानी कि लीडर्स में कौन सा राज्य सबसे टॉप पर है? तो लॉजिस्टिक्स व्यवस्था 2023 की रैंकिंग आई है लीडर्स में सबसे टॉप पर है तमिलनाडु राज्य। कौन सा है? तमिलनाडु राज्य सबसे टॉप पर। अब ये होता क्या है, अब देखो डिटेल इसकी। हाल ही में जारी विभिन्न राज्यों में बेहतर लॉजिस्टिक्स व्यवस्था 2023 की रैंकिंग लीडर्स में तमिलनाडु ने अचीवर का दर्जा बरकरार रखा है और केंद्रीय वाणिज्यिक और उद्योग मंत्रालय ने ये 2018 में ये पहल शुरू की गई थी लीडर्स। अब लीडर्स का मतलब होता है logistics as across different states 2023 ranking. पहल राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में लॉजिस्टिक्स के प्रदर्शन का आकलन करने के लिए एक मानक व्यवस्था के रूप में कार्य करती है। यानी कि लॉजिस्टिक्स प्रदर्शन लगाए जाते हैं, आकलन लगाया जाता है कि किस राज्य के अंदर कितना जो है मतलब कारोबार हुआ है, कितना व्यापार हुआ है, उसके अंदर कितना मतलब बढ़ोतरी कटौती हुई है, सब इसके अंदर माना जाता है। तो इसके अंदर तमिलनाडु सबसे टॉप पर है। हाल ही में सीनियर राष्ट्रीय स्नूकर का खिताब किसने जीता है? हाल ही में सीनियर राष्ट्रीय स्नूकर का खिताब किसने जीता है? ये जीता है सौरभ कोठारी ने। ऑप्शन नंबर सी, ये तस्वीर में आप देख सकते हो, ये है सौरभ कोठारी और इन्होंने सीनियर राष्ट्रीय स्नूकर का खिताब जीता है। देखो, सौरभ कोठारी ने मौजूदा नब्बेवीं राष्ट्रीय बिलियर्ड्स और स्नूकर चैंपियनशिप में अपना पहला सीनियर राष्ट्रीय पंद्रह रेड स्नूकर ताज जीता है। पेट्रोलियम स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड के सौरभ कोठारी ने फाइनल में उत्तर प्रदेश के पारस गुप्ता को हराकर अपना पहला सीनियर नेशनल पंद्रह रेड स्नूकर खिताब जीता है। तो आप याद रखना, पहला सीनियर राष्ट्रीय पंद्रह रेड स्नूकर ताज किसने जीता? तो ये सौरभ कोठारी ने जीता है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में मिनी रत्न श्रेणी में तेरहवें पीएससी उत्कृष्टता पुरस्कारों में सीएमडी ऑफ द ईयर पुरस्कार किसे मिला है? तो मिनी रत्न श्रेणी में तेरहवें पीएससी उत्कृष्टता पुरस्कारों में सीएमडी ऑफ द ईयर पुरस्कार किसे मिला? तो ये मिला है प्रदीप कुमार दास को। ऑप्शन नंबर बी, ये तस्वीर में आप देख सकते हो ये प्रदीप कुमार दास है, इनको ये सीएमडी ऑफ द ईयर पुरस्कार है मिला है। तो लगातार इनको ये दूसरा पुरस्कार है मिला है इसके अंदर। देखो, ये है भारतीय नवीनीकरण ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड यानी कि I R E D A, ठीक है, यानी कि भारतीय नवीनीकरण ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं श्री प्रदीप कुमार दास को तेरहवें पीएससी उत्कृष्टता पुरस्कारों में मिनी रत्न श्रेणी के तहत सीएमडी ऑफ द ईयर पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है।
यह कार्यक्रम नई दिल्ली में इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स द्वारा ये कार्यक्रम आयोजित किया गया और ये लगातार दूसरा वर्ष है जिसमें श्री प्रदीप कुमार दास को ये प्रतिष्ठित सम्मान है मिला है। यानी कि पिछली बार इनको ये सम्मान मिला और अब की बार फिर ये इनको ये अवार्ड दिया गया है। तो नई दिल्ली के अंदर है इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स द्वारा ये आयोजन किया गया था। हाल ही में भारतीय कुश्ती महासंघ के नए प्रमुख कौन बने, यानी कि डब्ल्यू एफ आई। तो भारतीय कुश्ती महासंघ के नए प्रमुख बन गए संजय सिंह है। ऑप्शन नंबर एक कौन बन गए? संजय सिंह है। भारतीय कुश्ती महासंघ के नए प्रमुख है बन चुके हैं। ये तस्वीर में आप देख सकते हो, यह है संजय सिंह है। देखो मुख्य तथ्य, संजय सिंह जो वर्तमान में यूपी कुश्ती संघ के उपाध्यक्ष के रूप में कार्यरत है। ये वर्तमान में ना अभी यूपी कुश्ती संघ के उपाध्यक्ष के रूप में ये कार्यरत हैं। इन्होंने अनीता श्योराण के मात्र सात वोटों के मुकाबले चालीस वोटों से भारी जीत हासिल की है। तो संजय सिंह ने अभी आपको पता है भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बन गए और ये इसमें देश में कुश्ती की शासी निकाय नई दिल्ली में इसकी स्थित है। तो ये वर्तमान में यूपी कुश्ती संघ के उपाध्यक्ष के रूप में कार्यरत है। हाल में भारत सरकार ने साइबर अपराध के किस प्रारूप के प्रति चेतावनी जारी की है? हाल ही में भारत सरकार ने साइबर अपराध के प्रति साइबर अपराध के किस प्रारूप के प्रति चेतावनी जारी की और उसका नाम है स्विम सिंह। ऑप्शन नंबर सी, क्या नाम है? स्विम सिंह इसका नाम है और ये एक साइबर अपराध है और इसके प्रारूप के प्रति चेतावनी जारी की है। किसने? भारत सरकार ने। देखो, भारत सरकार ने जन जागरूकता की आवश्यकता पर बल देते हुए व्यक्तियों को गोपनीय जानकारी प्रकट करने के लिए टेक्स्ट संदेशों का उपयोग करके धोखा देने वाले एक परिष्कृत घोटाले स्विम सिंह के प्रति आगाह है किया है। यानी कि ये एक मतलब साइबर अपराध है, इसके जरिए क्या है, बैंक में धोखाधड़ी है, जैसे कोई सरकारी संस्था है उसमें क्या है, आजकल आपको पता है वैसे भी व्यक्तियों के साथ बहुत ज़्यादा धोखाधड़ी होती है। किसी के मतलब फोन से रुपए निकाल लिए जाते हैं, किसी का साथ धोखा होता है, बैंक से भी किसी न किसी मतलब व्यक्ति के साथ उससे क्या है फोन करके जैसे कुछ पूछताछ के लिए उससे ओटीपी ले लेते हैं, तो इस वजह से क्या है उसके उसको नुकसान होता है बहुत ही। तो इस वजह से इस जो जितनी भी रुकावटें होती है, जो साइबर अपराध होते हैं उसको रोकने के लिए घोटाले के अंदर है स्विम सिंह के प्रति आगाह लोगों को किया है कि इससे ज्यादा धोखा हो रहा है, इसे ध्यान रखना, बच के रहना इसे। अब आपको एक पॉइंट याद रखना है, मजबूत राजकोषीय प्रबंधन। तो आपको पता है अपनी वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण, और आपको पता है देश के अंदर बहुत ज्यादा मजबूत मतलब आर्थिक विकास है, वो बहुत ही मजबूत आर्थिक स्थिति है।
2023-24 की पहली छह माही में भारत के केंद्र और राज्य सकल घरेलू उत्पाद के सात प्रतिशत के तहत जीएफडी के साथ राजकोषीय लचीलापन बनाया हुआ है, यानी कि बहुत ज्यादा इसके अंदर इजाफा हुआ है। आरबीआई का अध्ययन बढ़े हुए राजस्व, विवेकपूर्ण व्यय और बाहरी कर संग्रह को श्रेय देता है। कर संग्रह में निरंतर उछाल की आशा करते हुए आरबीआई ने संभावित चुनौतियों की चेतावनी देते हुए तीसरी और चौथी तिमाही में क्रमशः सकल घरेलू उत्पाद का 8.2% है और 11.9% जीएफडी का अनुमान है लगाया है। आपको पता है जीडीपी अलग होती है और जीएफडी अलग होती है। तो आपको पता है जब देश के अंदर सब कुछ अच्छा चल रहा हो तो बढ़िया उसका विकास होता है, लेकिन जैसे अब अब कोरोना जैसी बीमारी आ जाए देश के अंदर तो उसमें हालात देश के बिगड़ जाते हैं। इससे क्या है, जो राजकोषीय प्रबंधन है वो नीचे गिर जाता है। ये टेलीग्राम ग्रुप है, आप टेलीग्राम पे PRATAP CLASSES सर्च करोगे तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम का लिंक है और प्ले स्टोर से आप PRATAP CLASSES ऐप डाउनलोड कर लेना, वहां से हमारी PRATAP CLASSES के अंदर वहां पर टेस्ट सीरीज चल रही है बढ़िया तरीके से, वो आप ज्वाइन कर लेना। पिछले वीडियो क्वेश्चन क्या था, भारत में सोलर पावर से चलने वाली सबसे तेज बोट किस राज्य में लॉन्च हुई है? तो ये हुई है केरल के अंदर और इसका नाम क्या है तेज बोट का? बाराकुडा। क्या नाम है इसका? बाराकुडा। इस ध्यान रखना, इस बोट का नाम है बाराकुडा और ये लॉन्च कहाँ पर हुई है? केरल के अंदर है। इनके भी मैंने देखे थे बाराकुडा, बहुत सारे विद्यार्थियों ने इनके नाम भी जवाब दिए थे, इसलिए आप बढ़िया तरीके से जो पूरे मैं मुख्य तथ्य आपको करवाता हूँ वो बढ़िया तरीके से आप अध्ययन कर लेना, क्योंकि लगभग थोड़ा सा गहराई में अगर करंट का क्वेश्चन आएगा तो मुख्य तथ्य से ही आएगा। तो बढ़िया तरीके से आप निरंतर अध्ययन करते रहना। बाकी आपको सूचना सहायक के लिए आज शाम मेरी चार बजे आपको क्लास मिलेगी। किस इजरायली फिल्म ने उनतीसवें कोलकाता इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में golden royal Bengal tiger award जीता? चलचित्र आइकॉन, children of nobody, broken dreams और मोन पेंटोंगा। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये थी आज की अपनी बढ़िया तरीके से क्लास। बाकी आपको जनरल साइंस की टेस्ट सीरीज है, इसके अलावा आपको क्लासें भी मिल रही है, टेस्ट सीरीज मिल रही है और सीटेट के लिए भी यूट्यूब पर आपको क्लासें दी जा रही है। तो आप PRATAP CLASSES यूट्यूब चैनल पे जाओगे ना तो आपको अलग अलग क्लासें मिलेगी। बाकी आपको उस nanak classes की राजस्थान Current affairs की जो बुक है उसका रिवाइज आपको करवाया जा रहा है। ptet exam के लिए भी आपको क्लासें मिल रही है और इसके अलावा आज शाम को भी मैं सूचना सहायक के लिए भी आपके लिए क्लासें स्टार्ट है करूंगा। तो उसमें आठ नंबर पार्ट मैंने करवा दिए, आज शाम को आपको नौ बजे पार्ट है मिलेगा, नौ नंबर। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।